तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का। और अभी हम बात कर रहे हैं पृथ्वी के उत्पत्ति से संबंधित जो विभिन्न सिद्धांत दिए गए हैं उनके बारे में यहाँ पे पढ़ेंगे। तो अब अगर हम बात करें तो जो ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी की उत्पत्ति से जो सम, के संबंध में जो सबसे पहला जो तर्कपूर्ण परिकल्पना दिया गया था वो कास्ते द बफन के द्वारा सत्रह सौ उनचास ईस्वी में दिया गया था। उसके बाद बहुत सारे परिकल्पना दिए जाते रहे और जिसमें कुछ कुछ में थोड़ी बहुत कमियाँ रही, उसको फिर सुधारा गया, तो ये प्रक्रम चलता रहा। तो अब हम बात करें अगर कि जो पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित दिए गए हैं वो किस टाइप के हैं, तो दो प्रकार के हैं। पहला तो है कि द्वैतवादी संकल्पना और दूसरा है अद्वैतवादी संकल्पना। तो अद्वैतवादी संकल्पना ये कहता है या इसके तहत ये माना जाता है कि इसे एक तारक सिद्धांत भी कहा जाता है, यानी कि अद्वैतवादी संकल्पना के अनुसार पृथ्वी और सौर मंडल के जो पिंड हैं, ये सभी ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह और जितने भी ये सब हैं, इन सब की उत्पत्ति एक ही तारे की वजह से हुई है। यानी कि सौर मंडल का निर्माण, यानी सौर मंडल और उसके सभी समस्त परिवारों का जो निर्माण हुआ है वो एक ही तारे से हुआ है। जबकि द्वैतवादी संकल्पना या डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट ये ये कहता है कि इसे द्वैतवादी संकल्पना को हम या डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट को दो तारा सिद्धांत या द्वितारक सिद्धांत के नाम से भी जान सकते हैं। और इस सिद्धांत के अनुसार ये है कि पृथ्वी और सौरमंडल के सभी ग्रह व उपग्रह आदि की उत्पत्ति जो हुई है वो दो तारों के संयोग से हुई है। संयोग यानी कि या तो उनके आसपास आने से या उनके मिलने से। और इस कारण ये जो द्वैतवादी संकल्पना है इसको बाई पेरेंटल हाइपोथेसिस भी कहा जाता है। अब बात कर लें कि अद्वैतवादी संकल्पना में किनके किनके सिद्धांत हैं, तो अद्वैतवादी यानी कि एक तारक सिद्धांत के तहत कांट की वायव राशि परिकल्पना है और लाप्लास की निहारिका परिकल्पना दी गई है। तो अब हम बात कर लें कांट की वायव्य राशि परिकल्पना या गैसियस हाइपोथेसिस के बारे में, तो इस परिकल्पना को 1755 ईस्वी में दिया गया था, यानी कि कास्ते दफन द बफन के बाद। तो जर्मन दार्शनिक जो थे जिनका नाम कांट था, उन्होंने वायव्य राशि परिकल्पना दी 1755 ईस्वी में। तो इन्होंने क्या किया, जो न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण है तो उसके नियमों पर आधारित परिकल्पना दी जिसे कि वायव्य राशि परिकल्पना कहा जाता है। तो इनका कहना ये था या इनके अनुसार ये कहा जाता है कि एक तप्त एवं गतिशील निहारिका से बहुत सारे गोल छल्ले अलग हुए, जिनके ठंडे होने पर क्या हुआ कि सौरमंडल के विभिन्न ग्रहों का निर्माण हुआ जिसमें पृथ्वी भी शामिल है। यानी कि एक तप्त गोल निहारिका से बहुत सारे गोल छल्ले अलग हुए, फिर उनसे पृथ्वी का निर्माण हुआ। अब निहारिका की बात कर लें तो निहारिका यानी नेबुला जो तो अंतरिक्ष में जो धूल के विशाल बड़े बड़े बादल जो होते हैं उनको नेबुला कहा जाता है। तो उसी नेबुला से बहुत सारे गोल छल्ले अलग हुए और जब वो ठंडे हुए तो जो विभिन्न ग्रह हैं उनका निर्माण हुआ। ये कांट की वायव्य राशि परिकल्पना में ऐसा कहा गया है। लेकिन क्या था कि जो कांट की वायव्य राशि परिकल्पना है, इसमें गणित के कुछ गलत नियमों का अनुप्रयोग किया गया, क्योंकि क्या हुआ था कि जो इसमें कोणीय संवेग के नियम है वो कार्य नहीं कर रहे थे, तो इस इसलिए इसमें सुधार भी किया गया और ये सुधार किया अद्वैतवादी संकल्पना के तहत ही लाप्लास ने अपने निहारिका परिकल्पना ने निहारि निहारिका परिकल्पना में, यानी कि नेबुलर हाइपोथेसिस हाइपोथेसिस में। तो इन्होंने क्या किया, सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में ये फ्रांस के विद्वान थे, तो इनके द्वारा यानी कि लाप्लास के द्वारा कांट के परिकल्पना को संशोधित किया गया और ये बताया कि एक विशाल और तप्त निहारिका से पहले जो है एक ही छल्ला बाहर निकला। उसके बाद वो जो एक छल्ला था वो बाद में कई छल्लों में विभाजित हो गया और इसके ठंडे होने पर विभिन्न ग्रहों का निर्माण हुआ, जिसमें पृथ्वी भी शामिल है। तो ये सुधार किया। इसके बाद हम बात करते हैं द्वैतवादी संकल्पना की, यानी कि द्वितारक सिद्धांत या डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट की। तो जिसमें पहला जो सिद्धांत दिया उन्होंने उसमें शामिल हैं चैम्बरलिन व मोल्टन, जिनकी ग्रहाणु सकल परिकल्पना के बारे में पढ़ेंगे। तो ये है प्लेनेटिसिमल हाइपोथेसिस, जिसे कि वर्ष 1905 ईस्वी में चैम्बरलिन और मोल्टन के द्वारा दिया गया था। तो इन्होंने अपने परिकल्पना में ये कहा कि ग्रहों का निर्माण जो हुआ है वो तप्त गैसीय निहारिका से नहीं हुआ, बल्कि ठोस पिंडों से हुआ है। और इनके अनुसार ये कहा गया कि प्रारंभ में दो विशाल तारे थे, सूर्य और उसका एक साथी अन्य तारा। तो जब क्या हुआ, जब ये जो दूसरा तारा था जब सूर्य के पास पहुंचा तो उसकी आकर्षक शक्ति के कारण सूर्य के धरातल से बहुत सारे कण अलग हो गए और ये कण ही आपस में मिलकर पृथ्वी और अन्य ग्रहों के निर्माण का कारण बने। और ये जो चैम्बरलेन व मोल्टन की ग्रहाणु संकल्पना है या प्लेन प्लेनेटसिमल हाइपोथेसिस है, तो इसके द्वारा पृथ्वी की उत्पत्ति, संरचना और महासागर व महाद्वीप की उत्पत्ति, साथ ही साथ पर्वतों के निर्माण आदि के जो व्याख्या भी की गई है उसको इसके तहत किया गया है। अब इसी संकल्पना में जो दूसरा है वो है जेम्स जीन्स और जेफरीज की ज्वारीय परिकल्पना, यानी कि टाइडल हाइपोथेसिस, जिसे कि जेम्स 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 जीन्स ने 1919 में और जेफरीज ने 1921 में ये दोनों मिलकर उन्होंने ये परिकल्पना दी। तो पृथ्वी के संबंध में जो आधुनिक परिकल्पना है उनमें से एक है और इसे पर्याप्त मात्रा में समर्थन प्राप्त है, यानी कि बहुत सारे वैज्ञानिकों ने इसका समर्थन किया है। तो इस समर्थन के अनुसार क्या हुआ कि जो सौरमंडल का निर्माण है वो सूर्य एवं अन्य तारों के संयोग से हुआ है।
तो यानी कि क्या है, संयोग यानी कि उसके पास आने से हुआ है। तो जब सूर्य का, सूर्य के समीप जब दूसरा एक तारा आया तो सूर्य का कुछ भाग फिलामेंट के रूप में खिंच गया और बाद में क्या हुआ, वो टूट कर सूर्य का चक्कर लगाने लगा। और यही फिलामेंट जो था ये बाद में सौरमंडल के विभिन्न ग्रहों की उत्पत्ति का कारण बना, जिसमें भी पृथ्वी भी शामिल है। और इसके बाद जो तीसरा संकल्पना दिया गया, रसेल की द्वैतारक संकल्पना या परिकल्पना, जिसे कि बाइनरी स्टार हाइपोथेसिस कहा जाता है। इसमें इन्होंने क्या किया था, रसेल ने जीन्स और जेफरीज की जो परिकल्पना थी उसमें एक प्रकार से संशोधन किया और जहाँ जेफरीज एवं जीन्स में की जो परिकल्पना की गई थी उसमें सूर्य और ग्रहों के जो मध्य की दूरी और जो कोणीय संवेग थी उसका सही से व्याख्या नहीं कर पा रही थी। लेकिन रसेल की द्वैतारिक परिकल्पना में सूर्य और ग्रहों के बीच की दूरी तथा कोणीय संयोग की सही सही व्याख्या की गई है और इसे रसेल के द्वारा दिया गया है ना। और आगे बढ़ते हैं, ऑटो स्मिट की अंतरतारक धूल धूल परिकल्पना यानी कि इंटरस्टेलर डस्ट थ्योरी। तो ये रूसी वैज्ञानिक के द्वारा वर्ष उन्नीस में दी गई थी और इन्होंने इसमें क्या कहा कि जो ग्रहों की उत्पत्ति हुई है वो गैस और धूल कणों से मानी है। इसके अलावा इस सिद्धांत के अनुसार क्या हुआ कि जब सूर्य ये आकाशगंगा के करीब से गुजर रहा था तो उसने यानी कि सूरज ने अपनी आकर्षण शक्ति से कुछ गैस और धूल कणों को अपनी ओर आकर्षित कर लिया, जो कि सामूहिक रूप से सूर्य की परिक्रमा करने लगे। और क्या हुआ कि इन्हीं धूल कणों के संगठित व घनीभूत होने से पृथ्वी एवं अन्य ग्रहों का निर्माण हुआ। और ये जो ऑटो स्मिट की अंतरतारक धूल पर धूल परिकल्पना है, इससे सूर्य और ग्रहों के जो बीच कोणीय संवेग है और बहुत सारे जो ग्रहों के जो संरचना में अंतर है तथा सूर्य एवं ग्रहों की वर्तमान दूरी, इन सभी की वैज्ञानिक व्याख्या करने में ये ऑटो स्मिट की अंतरतारक डस्ट थ्योरी सक्षम है। इसके बाद एक अंतिम जो द्वैतवादी संकल्पना है वो फ्रेड हॉयल और लिटिलटन के द्वारा दिया गया, जिसे कि अभिनव तारा संकल्पना कहा जाता है, यानी कि सुपरनोवा नोवा हाइपोथेसिस वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में ये इनके द्वारा दिया गया था। तो इनके सिद्धांत में नया ये है कि इन्होंने नाभिकीय भौतिकी यानी कि नाभिकीय भौतिकी से संबंधित सिद्धांत देते हुए जेम्स जीन्स की परिकल्पना में संशोधन किया और ये बताया कि ग्रहों की उत्पत्ति में दो नहीं बल्कि तीन तारों का योगदान रहा है।
और इन्होंने ये कहा कि ग्रहों का जो निर्माण है वो सूर्य से न होकर उसके साथ ही तारे के विस्फोट से हुआ है, यानी कि सुपरनोवा विस्फोट से ग्रहों का निर्माण हुआ है। और इसे वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में दिया गया था। और इस सिद्धांत के द्वारा जो ग्रहों के बीच की आपसी दूरी है, फिर सूर्य से ग्रहों की दूरी और ग्रहों में कोणीय संवेग की अधिकता और इसका कारण क्या है, इन सभी को व्याख्या करने में सर्वाधिक समर्थ है। तो ये था पृथ्वी से संबंधित, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जो विभिन्न परिकल्पनाएं दी गई हैं उनके बारे में संक्षिप्त जानकारी। नमस्कार।